ख़बर बाइसी में आप सब काश वागत है अब ख़बर वी स्तार से बाइसी परखन में फिर से दूसरी बार परमुख बने मुहमन इंतियाज आलम और उपरमुख बने मक्सूद आलम बाइसी परखन के विबिन्स सत्रे पंचातों में नर्म निर्वाचित पंचा समिती सदस आज अनुमंडल पडिसर में अनुमंडल पदाधी काडी अमने अंदर कुमार पंकज द्वारा सभी सत्रे पंचातों के सभी पंचात समिती को उनकी निश्टा अवंग मद निशेद अभियान को पुर्णता लागू करने सपद गरन कराया गया 22 परखंड में परमुक этवं उफ परमुक का निर्वाचन किया गया जिसे पूरे अनुमंडल पड़िसर में इसके खुशी भीर के रुप में उभर पड़ी परखन में दूसरी बार परमुख बने मुहम्मद इम्तियाज आलाम ने पंचायत वासियों का सुक्रिया आदा करते हुए प्रेस को संबोदित किया और उन्हेंने क्या का सुनिया अज मैं इस पोजीशन पर हूँ और मुझے इतना सारा संबान मिला मैं शुक्रिया आदा करता हूँ गराम पंचायत आसदा मोवया का एक हैक जनताओं का जिन्होंने मुझे 25 समिती में जिता कर फिर से परमुख बनाने का मौका दिया और हम निर्विरोध परमुख बने मैं बहुत भ़़ध धन्यवाद देता हूँ और उन जनताओं को मैं तहे दिल से सुकृडिया अदा करता हूँ जिन्होंने यहां तक जिता कर हमको भेजा मैं अपने जीत का सुकृडिया अदा करता हूँ मैं सम्मानित सभी पंचायत समितियों को दिल से सुकृडिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे निर्विरोध परमुख चुना और मैं दुवारा परमुख चुने गए इस बार लक्ष ये रहेगा कि जो सम्मान रूप से मुझे पंचाय समीती निर्विरोज चुने हैं उनके कांदे से कांदे मिलाकर हम जो है काम करेंगे और उन दबे हुए गरीब जनताओं का काम करेंगे जिनको कोई पूछने वाला नहीं होता था मुहमद इंदियारा रूम बलोग पर्मुख भाईसी उहीं परकन में दूसरी बार उपपरमुख बने मौममद मक्सुद आलम ने सबका सुक्ड़िया अदा किया और फ्रेस को समिधित करते हुए का बाईशी पर्खन का उपपरमुग भी हमको पंचाई समेती बनाया और पंचाई समेती का हम लाग लाग सुकुरिया करते हैं एमडी मक्सुद आलम पहस साल आप किस बरकाद जनता के साथ रहेंगे बहुत जहाता हुआ मान सम्मान करेंगे साथ मिल्यूल के काम करेंगे रहेंगे पर्खंद के सबी 17 पंचेतों के उप सरपन्ज का भी चुनाओ पर्खंद निर्वाचन पता दीकाडी अनित कुमारे न पता दीकाडी द्वारा कराया गया यह सबी को सबत दिलाया गया